नमस्कार भाइयों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप सभी अच्छे होंगे। देखिए, आज हम लोग बिहार पुलिस के लिए नए सिलेबस के आधार पर NCERT क्लास टेंथ क्लास का अध्याय 7 और 8 का संपूर्ण इतिहास का जितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है उसको लेकर आए हैं। इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। आज आपका NCERT क्लास जो है टेंथ क्लास पूर्ण रूप से कंप्लीट कराने जा रहे हैं। आज आपका पूर्ण रूप से क्लास टेंथ का इतिहास कंप्लीट हो जाएगा। इसके लिए एक अलग प्लेलिस्ट बना है जिसमें लिखा है NCERT क्लास नाइन टेंथ क्वेश्चन, ठीक, वहां पर देख लीजिए नाइन टेंथ का जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है वहां पर सब आपको मिल जाएगा। और इस वीडियो को अंत तक देखना है। कुछ लोग मेरे भाई क्या कर रहे हैं, स्क्रीनशॉट लेकर भाग जा रहे हैं। स्क्रीनशॉट लेकर भागने से क्या फायदा, ये तो आपको बुक में भी मिल सकता है। समझिए कि किस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाता है। वीडियो कोई दो घंटा एक घंटा का नहीं है, छोटा वीडियो है। अगर ध्यान से इसे सुनते हैं केवल तो आपको 40 से 50% सुनते टाइम ही याद हो जाएगा। इसलिए अंत तक देखना है। जो साथी नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है ताकि आपको बिहार पुलिस में सफलता मिल सके। चलिए अब हम क्लास को स्टार्ट करते हैं, एक एक करके देखिएगा। पहला है कि प्राचीन काल में किस स्थल मार्ग, ठीक, किस स्थल स्थल किस स्थल मार्ग से एशिया और यूरोप का व्यापार होता है। <coughs> क्या क्वेश्चन है, प्राचीन काल में किस स्थल मार्ग से एशिया और यूरोप का व्यापार होता था? तो बोलिएगा कि रेशम मार्ग से। यानी प्राचीन समय में एशिया और यूरोप के बीच में रेशम मार्ग से व्यापार होता था। क्वेश्चन पूछे कि प्राचीन काल में एशिया और यूरोप के बीच में किस मार्ग से व्यापार होता था, तो बोलिएगा कि रेशम मार्ग से। अगला है, आधुनिक युग में कौन सा आधुनिक युग में अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में सबसे बड़ी क्रांति कौन सी है? औद्योगिक क्रांति। आधुनिक युग में अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में सबसे बड़ी क्रांति कौन है? तो औद्योगिक क्रांति है। अगला क्वेश्चन है, गिरमिटिया गिरमिटिया मजदूर बिहार के किस क्षेत्र से भेजे जाते थे? गिरमिटिया मजदूर का आप नाम सुने होंगे, तो गिरमिटिया मजदूर बिहार के किस क्षेत्र से भेजे जाते थे? तो उत्तरी क्षेत्र। किस क्षेत्र से? उत्तरी क्षेत्र से भेजे जाते थे। देखिए जितना भी पढ़ा रहे हैं सब NCERT पढ़ा रहे हैं, आपको एकदम एग्जाम में यही पूछेगा। अगला है, विश्व बाजार का आरंभ आधुनिक काल में कब होता है? 18वीं शताब्दी में। विश्व बाजार का आरंभ आधुनिक काल पूछ रहा है तो बोलिएगा कि 18वीं शताब्दी में आरंभ होता है।
अगला है विश्वव्यापी आर्थिक मंदी कब आता है? तो उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में विश्वव्यापी आपका आर्थिक मंदी आता है। अगला क्वेश्चन है आर्थिक संकट के कारण यूरोप में नई प्रणाली का उदय किसके द्वारा? फांसीवादी नाजीवादी शासन के द्वारा किया जाता है। ब्रेटन वुड्स सम्मेलन कब होता है? तो बोलिएगा 1944 ईस्वी में ब्रेटन वुड्स सम्मेलन का आयोजन किया जाता है। अगला है भूमंडलीकरण। क्या भूमंडलीकरण की शुरुआत कब होता है? 1990 के दशक में भूमंडलीकरण की शुरुआत किया जाता है। अगला है द्वितीय विश्व युद्ध के बाद यूरोप में नई संस्था कौन सा आता है? तो यूरोपीय संघ। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद यूरोप में नई संस्था कौन सा आया? तो बोलिएगा कि यूरोपीय संघ। फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट, कौन सा? फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट द्वारा नई व्यवस्था लागू हुआ कहाँ पे? अमेरिका में। फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट द्वारा नई व्यवस्था लागू कहाँ पर होता है? तो बोलिएगा कि अमेरिका में लागू किया जाता है। <clears throat> अगला है ब्रसेल्स की संधि कब होता है? 4 मार्च 1948 ईस्वी को ब्रसेल्स का संधि होता है। ब्रसेल्स की संधि कब होती है? 4 मार्च 1948 ईस्वी को। अगला है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना 1945 ईस्वी में किया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना 1945। औद्योगिक क्रांति कहाँ पर होता है? तो औद्योगिक क्रांति आपका इंग्लैंड में आयोजन किया जाता है। महात्मा गांधी ने किस पत्र का संपादन किया? Young India. क्वेश्चन पूछे कि महात्मा गांधी ने किस पत्र का संपादन किया, तो बोलिएगा कि यंग इंडिया। किस पत्र ने रातों रात वर्नाकुलर प्रेस से बचने के लिए अपनी भाषा बदल दी? तो अमृत बाजार पत्रिका। किस पत्र ने रातों रात, क्वेश्चन पूछेगा कि किस पत्र ने रातों रात वर्नाकुलर प्रेस से बचने के लिए अपनी भाषा बदल दी, तो बोलिएगा कि अमृत बाजार पत्रिका। अगला है तेरहवीं सदी में ब्लॉक प्रिंटिंग के नमूने यूरोप किसने पहुंचाया? तो बोलिएगा मार्को पोलो के द्वारा। तेरहवीं सदी में ब्लॉक प्रिंटिंग के नमूने यूरोप पहुंचाने वाला कौन था? तो बोलिएगा कि मार्को पोलो था। गुटेनबर्ग का जन्म कहाँ हुआ? तो बोलिएगा कि जर्मनी में। गुटेनबर्ग का जन्म पूछे कहाँ पर हुआ? तो बोलिएगा कि जर्मनी में हुआ। अगला है गुटेनबर्ग ने सर्वप्रथम किस पुस्तक की छपाई की? तो बाइबिल ने। गुटेनबर्ग ने सर्वप्रथम किस पुस्तक की छपाई की क्वेश्चन पूछे तो बोलिएगा कि बाइबिल का। अगला है इंग्लैंड में मुद्रण कला पहुंचाने वाला कौन था? कैक्सटन था, कैक्सटन था। इंग्लैंड में मुद्रण कला किसने पहुंचाया? कैक्सटन ने पहुंचाया।
अगला है, किसने कहा मुद्रण ईश्वर की दी हुई महानतम देन है? मार्टिन लूथर के द्वारा ये बात कहा गया कि जो मुद्रा है वो ईश्वर की दी हुई महानतम देन है। रूसो कहाँ का दार्शनिक था? तो बोलिएगा कि रूसो जो आपका था, रूस मत मरिएगा, फ्रांस का दार्शनिक था। रूसो कहाँ का दार्शनिक था? तो फ्रांस का। विश्व में सर्वप्रथम मुद्रण की शुरुआत कहाँ होती है? तो चीन में। विश्व में सबसे पहले मुद्रण की शुरुआत कहाँ किया जाता है? तो चीन में। किस देश की सिविल सेवा परीक्षा में मुद्रित पुस्तक की मांग बढ़ाई गई? तो बोलिएगा कि चीन। किस देश की सिविल सेवा परीक्षा में मुद्रित पुस्तकों की मांग बढ़ाई गई? तो बोलिएगा कि चीन के सिविल सेवा परीक्षा में बढ़ाई गई। भारत में समाचार पत्र का उदय हुआ उन्नीसवीं सदी में। भारत में समाचार पत्र का उदय कब होता है? तो बोलिएगा कि उन्नीसवीं सदी में। अगला है, बंगाल गजट समाचार पत्र प्रकाशित हुआ कब? सत्रह सौ उनासी ईस्वी में। कब? सत्रह सौ उनासी ईस्वी में बंगाल गजट समाचार पत्र प्रकाशित हुआ। सोम प्रकाश समाचार पत्र का बंगाल में प्रकाशन ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने किया। सोम प्रकाश समाचार पत्र का बंगाल में प्रकाशन किसने किया? तो ईश्वर चंद्र विद्यासागर। ये था आपका टेंथ क्लास का अध्याय सात और आठ का संपूर्ण NCERT का क्वेश्चन। देखिए हम वन से लेकर एट तक कंप्लीट करा लिए दिए। प्लेलिस्ट में है इतिहास टेंथ का, आप उसे जरूर देख लीजिएगा। लिखा होगा क्लास नाइन टेंथ NCERT संपूर्ण क्वेश्चन देख लीजिएगा। नाइन्थ का आपका इतिहास और राजनीति कंप्लीट करा है। कल से अगला क्लास लेकर आएंगे। दम इत्मीनान से पढ़िए, तीस तारीख तक नाइन्थ और टेंथ का आपका कंप्लीट हो जाएगा। और कोई भी प्रश्न है भाई तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। आज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।